Hey guys, welcome to this channel. I wish you all are good. इस वीडियो में मैं कुछ common error है जो कि सारे भी एग्ज़ाम, अगर कोई भी एग्ज़ाम देते हैं बैंक या फिर एसएससी का ना, या फिर वैसा एग्ज़ाम जिसमें अगर english का क्वेश्चन अगर आता है तो common error उसमें का एक पार्ट बन जाता है। ये कम से कम फाइव क्वेश्चन अगर english का रहता है तो उसमें आता ही आता है, ठीक है। तो वही मैं common error के बारे में इसमें मैं बात करूँगा, ये common error को सॉल्व कैसे किया जाता है। और ये थोड़ा बहुत अगर ग्रामेटिकली आपका ग्रामर सही है ना तो मतलब ये सही ही होता है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि सबसे पहला जो दिया हुआ है यहाँ पे, make haste lest your should not miss the train, ठीक है। देखिए यहाँ पे आपको ध्यान में क्या रखना है कि जैसे यहाँ पे जैसे चार पार्ट दिया हुआ, जैसे फर्स्ट पार्ट है, ये सेकेंड है, और यहाँ से यहाँ तक ये थर्ड है, और ये फोर्थ पार्ट है, ठीक है। तो आपको बस ये एक चीज़ ध्यान में रखना है, आप ये पॉज करके इसको ना मतलब दस सेकंड के लिए आप सोच सकते हो कि इसमें क्या एरर हो सकता है, ठीक है। लेकिन जैसा कि मैं इसमें बता रहा हूँ, यहाँ पे मेक हेस्ट लेस्ट जब भी आएगा ना, ठीक है, आपको ये ध्यान में रखना है कि जब भी लेस्ट आता है तो लेस्ट के बाद जो होता है ना हमेशा शुड का यूज होता है। क्या होता है? हमेशा शुड का यूज होता है। क्यों होता है? और वहाँ पर ना नॉट नहीं लगता है, ये चीज़ हमेशा ध्यान में रखना है, ठीक है। और तो यहाँ पे इसका सही क्या हो जाएगा, make haste lest you should miss the train हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा यहाँ पे, नॉट जो है नॉट हट जाएगा, क्योंकि लेस्ट का मतलब ही होता है कहीं ऐसा ना हो, ठीक है। आते हैं नेक्स्ट यहाँ पे common error पे, जैसे यहाँ पे जैसे दिया हुआ है many of us do not know to swim at all, ठीक है। देखिए जब भी कोई अगर एक्टिविटी होता है ना सिखाने का या फिर काम करने का, ठीक है, तो वहाँ पे ना how to करके यूज होता है, ठीक है। जैसे many of us don't know है ना, आ, उसके बाद सीधा टू स्विम एट ऑल नहीं, यहाँ पे ये लगाना है many of us don't know how to swim. क्या लगाना है, how to swim. तो ये स्ट्रक्चर बस आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और क्योंकि हम सभी में से मेनी ऑफ अस मतलब हम में से अधिकांश जो है, ठीक है, मतलब को नहीं पता है कि तैरना कैसे है, कैसे तैरा जाता है, तो इस तरह का common error बार बार पूछा जाता है एग्जाम में, ओके। नेक्स्ट है यहाँ पे जैसे at last he was married with a poor girl, okay. देखिए जब भी एक तो ध्यान में रखना है कि अगर मैरिड का बात करें, ठीक है, तो मैरिड जो होता है ना, अगर किसी मैरिड यहाँ पे दो सेंस में आता है, ठीक है। यहाँ पे जैसे अगर एट लास्ट, इसमें तो कहीं कोई गलत है ही नहीं, जैसे he was married यहाँ तक तो सही है, इसमें ना प्रीपोजिशन का गलती है। प्रीपोजिशन का क्या है कि जब भी अगर किसी का नाम अगर मेंशन रहता है ना, ठीक है, कि हाँ अगर शादी हो रहा है ना, तो वहाँ पे ना हम लोग क्या यूज करते हैं, वहाँ पे मैरिज के साथ हमेशा टू का यूज होता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे हो जाएगा इसका सही क्या हो जाएगा, at last he was married to a poor girl, ठीक है।
तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, मैरिज के साथ टू लगता है। नेक्स्ट यहाँ पे जैसे she said that she will help me whenever I was in difficulty. यहाँ पे आपको समझना है, एक सेंटेंस का जो स्ट्रक्चर है वो समझना है। जैसे यहाँ पे पास्ट यूज किया गया है, फिर डैट है, ठीक है, नरेशन का फॉर्म है यहाँ पे, जैसे शी विल हेल्प मी, देखिए तो ये वाला पर, फ्यूचर वाला फॉर्म आ गया है ना, ठीक है। जहाँ ही अगर ये वाला अगर पास्ट में दिया हुआ है फर्स्ट वाला जो, ठीक है, इसमें कहीं कोई गलत नहीं क्योंकि आगे भी यहाँ पे सेंटेंस पास्ट में ही दिया हुआ है, ठीक है। तो अब विल का जो पास्ट होता है ना, इसके अकॉर्डिंग जैसे सी सेड के अकॉर्डिंग जो विल जो होगा किसमें बदल जाएगा, तो ये वुड में बदल जाएगा, ठीक है। कैन आता तो कुड हो जाता, मे आता तो माइट हो जाता है, मतलब यहाँ पे जो भी हेल्पिंग वर्ब आएगा ना वो पास्ट में ही आएगा। तो विल का पास्ट क्या हो जाता है, वुड। तो इसका सेंटेंस ही क्या हो जाएगा, जैसे she said that she would help me whenever I was in difficulty, okay. Next है यहाँ पे जैसे many a man have been working under me, ठीक है, मतलब ये सुनने से ही थोड़ा सा एकदम पूरा अजीब लग रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पकड़ना कैसे है कि जैसे मेनी ए मैन जो दिया हुआ है ना, ठीक है, तो मेनी ए मैन के बाद जो है हमेशा क्या लगता है, ये चीज़ थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना है। मतलब वर्ब में ही देखिए यहाँ पे तो have been या फिर हैज़ बीन होगा, लेकिन कैसे पता चलेगा, ये वर्किंग भी सही है, अंडर मी ये भी सही है, ठीक है। तो इस पार्ट में आपको गलत है। तो मेनी ए मैन के बाद हमेशा जो वर्ब होता है ना, मतलब हेल्पिंग वर्ब होता है ना, वो हमेशा क्या लगता है, वो सिंगुलर लगता है, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको एकदम पूरा ध्यान में रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे मतलब सिंगुलर काउंटेबल नाउन का प्रयोग होता है, ठीक है। जैसे ये वाला तो वर्ब भी कैसा हो जाएगा, तो यहाँ पे many a man has been working under a me हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है जैसे यहाँ पे your flat is superior than that of mine in all respects. देखिए यहाँ पे आपको देखने से ही पता चल जाएगा, जैसे ये सुपीरियर जो वर्ड यूज किया गया है ना, ठीक है, सुपीरियर हो गया, तो सुपीरियर के बाद जो होता है हमेशा क्या लगता है, प्रीपोजिशन, हमेशा प्रीपोजिशन टू लगता है। सुपीरियर ही नहीं, कुछ कुछ वर्ड है जैसे जिसमें वैसा और जिसके लास्ट में आई और लगा रहता है, जैसे सुपीरियर हो गया, इन्फेरियर हो गया, एंटेरियर हो गया, पोस्टेरियर हो गया, जूनियर हो गया, सीनियर हो गया, इस सब के बाद हमेशा टू ही लगता है, ठीक है। इसका सही सेंटेंस क्या हो जाएगा, your flat is superior to, to लगेगा, डेट ऑफ माइन, ठीक है, मतलब आपका जो फ्लैट है मेरे से अच्छा है सारे रिस्पेक्ट में, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर जैसे I told him the story in details to make him understand it fully, ठीक है। देखिए यहाँ पे बस आपको पकड़ना है किस पार्ट में गलत हो सकता है। जैसे I told him the story, तो यहाँ पे तो कहीं कोई वैसा कुछ लग नहीं रहा है, है ना। बस एक चीज़ ध्यान में रखना है कि जो ईडियम होता है ना, ठीक है, वो सिंगुलर है या फिर प्लूरल, वो हमेशा फिक्स ही रहता है, उसमें कहीं कोई चेंजेस नहीं आता है, ठीक है।
तो ये इन डिटेल्स जो होता है ना, इन डिटेल्स इसके बदले में होता है इन डिटेल, ठीक है। ये चीज़ क्योंकि इन डिटेल जो होता है एक इडियम होता है, ठीक है। तो इडियोमेटिक ये यूज है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, I told him the story in detail, ना कि इन डिटेल्स। देख रहे हैं सिंपल सिंपल वर्ड है लेकिन कंफ्यूजन एकदम क्रिएट कर ही देता है, और बाकी यहाँ पे ये सही है। नेक्स्ट यहाँ पे जैसे cattles were grazing in the meadows near our farm, ठीक है। देखिए अब यहाँ पे बात करते हैं कैटल का, है ना। तो कैटल वाले में, आ, कैटल वाले में क्या करना है आपको कि जैसे जो कुछ कुछ ऐसे नाउन होते हैं ना, ठीक है, जो कि मतलब ये प्लूरल कहते, मतलब देखने में सिमिलर रहते हैं लेकिन होते प्लूरल है। कैटल्स का यूज कभी होता ही नहीं है, ठीक है। यहाँ पे कैटल होता है, C A double T L E, S नहीं लगता यहाँ पे, ठीक है। सीधा हो जाएगा कैटल, कैटल वेयर ग्रेजिंग, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। Cattle were grazing in the meadows our, यहाँ पे कैटल्स नहीं होता है, ओके। नेक्स्ट आप जैसे you are really senior than me in the age. देखिए सुनने में तो बहुत अच्छा लगता है कि हाँ बोलने में स्पोकन में हम लोग यूज कर ही भी लेते हैं क्योंकि सामने वाला समझ आता है, लेकिन ग्रामेटिकली देखें ना तब ये गलत हो जाता है, क्योंकि अभी बताया है कि जैसे सीनियर हो गया, इंटीरियर, एक्सटीरियर, सुपीरियर, उस सब के बाद हमेशा क्या लगता है, प्रीपोजिशन हमेशा टू लगता है। जैसे you are really senior to me हो जाएगा, ना कि यहाँ पे देन हो जाएगा, तो ये भी ध्यान में रखना है। और नेक्स्ट है यहाँ पे जैसे his car is more bigger than that of any of us, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज़ ध्यान में रखना है कि देखिए एक तो देखिए फर्स्ट वाले पार्ट में तो कहीं कोई गलती है नहीं, ठीक है। और जब ये बिगर आ ही गया तो मोर का कोई ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये बिग बिगर बिगेस्ट हो ही जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे मोर का कोई यूज नहीं है, तो यहाँ पे सीधा क्या हो जाएगा इसका सही, his car is bigger than, ना कि मोर बिगर देन। तो गाइज अगर ये सेशन आपको अगर अच्छा लगा, ये दस common error के बारे में आज मैं डिस्कस किया हूँ, अगर ये अच्छा लगा तो आप लोग कमेंट में लिख के ज़रूर बताएँ, क्योंकि आ, ये मैं सेशन को कंटिन्यू रखूँगा common error, क्योंकि एक english का एक अच्छा सा पार्ट हो जाता है। अगर आप थोड़ा सा ध्यान दे दोगे ना तो पाँच मार्क्स एकदम पूरा फिक्स ही रहता है, ठीक है। और मैं ग्रामर को कोशिश करूँगा अच्छा से एकदम डिटेल में समझाऊँ ताकि आप लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो। So bye bye, take care, keep watching success I Q. और हाँ, वोकैब का जो नहीं देखते हैं वो भी देखिए ताकि english आपका एकदम बेहतर हो जाए।